नमस्कार साथियों, Infusion Notes के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज का सेशन रहेगा साथियों 27 जनवरी 2024 India Current Affairs का। इस सेशन में साथियों जितने ही महत्वपूर्ण प्रश्न बने हैं India Current Affairs के, वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। साथ ही उन प्रश्नों से जुड़े जो महत्वपूर्ण तथ्य है आपसे आगामी प्रतियोगिता परीक्षा में पूछे जा सकते हैं, उस पर भी मैं आपके साथ जानकारी साझा करूंगा। और उसके बाद देखेंगे साथियों अपने India GK के पांच महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो पुराने एग्जाम के अंदर आए हुए होंगे। और इसके बाद साथियों जो अपने कल करंट अफेयर्स पढ़ा था उसका भी रिवीजन करेंगे। सेशन आपको पसंद आए तो इसे लाइक व शेयर जरूर कीजिएगा। Infusion Notes के यूट्यूब चैनल को लाइक व सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने दोस्तों में भी इसे जरूर शेयर कीजिएगा। तो शुरुआत करते हैं साथियों सेशन की। पहला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि भारत किस देश को ब्रह्मोस सुपरसोनिक्स क्रूज मिसाइलों का निर्यात करेगा। ये मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है साथियों रहने वाला है। आपसे पूछा गया है कि भारत किस देश को ब्रह्मोस सुपरसोनिक्स क्रूज मिसाइलों का निर्यात करेगा। इसे इंपॉर्टेंट है लगा लेना, आगामी प्रतियोगिता परीक्षा में आपसे पूछा जा सकता है। तो आंसर रहेगा साथियों फिलीपींस को करेगा। किसको करेगा? फिलीपींस को है जो भारत सुपरसोनिक जो क्रूज मिसाइलें हैं साथियों उनका निर्यात है जो किसको करेगा? फिलीपींस को करेगा। इसकी जानकारी किसने दी? तो साथियों जो डीआरडीओ के वर्तमान के अंदर अध्यक्ष हैं समीर वी कामत, उनके द्वारा यह जानकारी दी गई कि भारत अगले 10 दिनों के अंदर है जो साथियों जो फिलीपींस है उसको ब्रह्मोस सुपर क्रूज मिसाइलें हैं उनका निर्यात करेगा। अब अपने बात करेंगे साथियों, इंपॉर्टेंट इसलिए क्वेश्चन है कि ये जो डील हुई है दोनों देशों के बीच, ये सबसे बड़ी भारत की जो अपने जैसे मिसाइलें का जो हुआ है एग्रीमेंट दोनों देशों के बीच, ये सबसे बड़ी निर्यात की डील है। अगले 10 दिनों में भारत निर्यात करेगा। यह तीन सौ पिचहत्तर मिलियन डॉलर की डील है। इसलिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि ये जो दोनों देशों के बीच डील हुई है ये तीन सौ पिचहत्तर मिलियन डॉलर की डील है, अब तक की सबसे बड़ी डील है जिसके अंदर साथियों भारत ने निर्यात के रूप में क्या है मिसाइलें हैं जो अपने निर्यात करेगा उसके अंदर, तो इंपॉर्टेंट है रहने वाला है। किसको करेगा? तो आंसर होगा फिलीपींस को करेगा। और इसकी जानकारी है जो वर्तमान के अंदर डीआरडीओ के अध्यक्ष हैं उनके द्वारा है जो दी गई है। अपने लिए मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है रहने वाला है साथियों। आगे बढ़ेंगे साथियों, अगले क्वेश्चन पर बात करेंगे। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि आईसीसी ने one day cricketer of the year किसे चुना है? One day cricketer of the year 2023 से किसे चुना है? तो आंसर रहेगा विराट कोहली को चुना है। ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है साथियों, अपने लगातार कल भी पढ़ा था कि आईसीसी के द्वारा T twenty cricketer of the year घोषित किया गया। इसी प्रकार लगातार आईसीसी के द्वारा साथियों पुरस्कार दिए जा रहे हैं, जिसके अंदर साथियों आईसीसी ने one day cricketer of the year 2023 है जो किसको दिया है? तो आंसर रहेगा साथियों विराट कोहली को दिया है। किसको दिया है? तो आंसर हो जाएगा विराट कोहली, किंग कोहली को साथियों यह पुरस्कार दिया गया है। विराट कोहली साथियों यह पुरस्कार जीतने पहले भी जीत चुके हैं, अब की बार चौथी बार इन्होंने यह खिताब जीता है, यानी चौथी बार यह खिताब इन्होंने अपने नाम किया है। ये भी थोड़ा अपने को याद रखना है। इससे पहले साथियों 2012 और 17 और 18 के अंदर साथियों Virat Kohli ICC cricketer one day cricketer of the year हैं जो चुने जा चुके हैं। और अब ये साथियों उनको चौथी बार है जो 2023 के अंदर आईसीसी के द्वारा one day cricketer of the year का खिताब है जो दिया गया है, ये अपने को याद रखना है। इसके अलावा साथियों अपने बात करें कि विराट कोहली ने इसके अंदर पूरे साल के अंदर कैसा प्रदर्शन किया, तो विराट ने साथियों छह शतक लगाए और सैंतीस वनडे मैचों में तेरह सौ सत्तर रन है जो बनाए हैं, तेरह सौ सत्तर रन बनाए हैं, जिसके अंदर इन्होंने छह शतक लगाए हैं और आठ अर्धशतक भी इसके अंदर शामिल हैं। ये विराट कोहली का जो साल रहा साथियों उसके बारे में जो इनके आंकड़े थे वो देखे हैं। अब साथियों जो सबसे इंपॉर्टेंट है कि आईसीसी के द्वारा क्रिकेटर ऑफ द ईयर किसे चुना गया है 2023 के अंदर, तो वो आंसर रहेगा साथियों ऑस्ट्रेलिया के कप्तान है पैट कमिंस। किसको चुना गया है cricketer of the year? Answer हो जाएगा पैट कमिंस को साथियों चुना गया है। ये ऑस्ट्रेलिया टीम के कप्तान है और इन्हीं की कप्तानी में साथियों ऑस्ट्रेलिया ने है जो अब की बार वर्ल्ड कप जीता है। इसके अलावा साथियों आईसीसी के द्वारा men's test cricketer of the year भी ऑस्ट्रेलिया के उस्मान ख्वाजा को दिया गया है। किसको दिया गया है? उस्मान ख्वाजा को दिया गया है। ये भी अपने को याद रखना है। साथियों जो आईसीसी के द्वारा क्रिकेटर ऑफ द ईयर का जो पुरस्कार दिया जाता है उसको साथियों सर गारफील्ड सोबर्स के नाम से जाना जाता है। यानी जो क्रिकेटर ऑफ द ईयर का पुरस्कार आईसीसी के द्वारा दिया जाता है उसको साथियों सर गारफील्ड सोबर्स के नाम से जाना जाता है। ये भी अपने को याद रखना है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा साथियों। इसके अंदर मैंने आपको ICC one day cricketer of the year 2023 Virat Kohli को चुना गया है और आईसीसी के द्वारा साथियों क्रिकेटर ऑफ द ईयर किसे चुना गया है? आंसर रहेगा पैट कमिंस को चुना गया है। और ICC test men's cricketer of the year किसे चुना गया है? तो आंसर रहेगा उस्मान ख्वाजा को चुना गया है। अब अपने साथियों बात करेंगे कि आईसीसी ने महिला वर्ग में क्रिकेटर ऑफ द ईयर किसे चुना है, ये भी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। आईसीसी के द्वारा महिला वर्ग में क्रिकेटर ऑफ द ईयर 2023 किसे चुना गया है? तो आंसर रहेगा नेट साइवर को। किसको चुना गया है? तो आंसर हो जाएगा नेट साइवर को चुना गया है। ये अपने लिए इंपॉर्टेंट है। क्यों इंपॉर्टेंट है कि साथियों ये इंग्लैंड की खिलाड़ी है, 2022 के अंदर भी इन्हें चुना गया था, तो यानी लगातार साथियों इनको यह खिताब है जो 2022 के अंदर भी मिल चुका है और 2023 के अंदर भी मिल चुका है। तो अपने लिए इंपॉर्टेंट है कि अगर पुरुष का नहीं पूछे तो साथियों महिला में किसे चुना गया ये भी आपसे पूछा जा सकता है। तो आंसर रहेगा नेट साइवर को चुना गया है, ये इंग्लैंड की खिलाड़ी है, ये अपने को याद रखना है। और महिला one day cricketer of the महिला one day cricketer of the year 2023 किसे चुना गया है? तो श्रीलंका की साथियों चमारी अतापत्तू हैं, उनको चुना गया है, ये अपने को याद रखना है। अगले क्वेश्चन पर बात करेंगे, किस भारतीय मूल के व्यक्ति को freedom of the city of London award से सम्मानित किया गया? इसे इंपॉर्टेंट है, लगा लेना साथियों, आगामी प्रतियोगिता परीक्षा में आपसे पूछा जा सकता है कि किस भारतीय मूल के व्यक्ति को freedom of the city of London award से सम्मानित किया गया? तो आंसर रहेगा अजीत मिश्रा को। किसको किया गया है? अजीत मिश्रा को साथियों सम्मानित किया गया है, ये अपने को याद रखना है। किसको सम्मानित किया गया है? अजीत मिश्रा को सम्मानित किया गया है। ये साथियों ब्रिटेन के अंदर वकील हैं, ब्रिटेन के अंदर वकील हैं। इन्होंने साथियों कानून व जो सामाजिक कार्य है उनके अंदर बेहतरीन कार्य किया है, इन्होंने बेहतरीन कार्य किया है, जिसके चलते साथियों इन्हें freedom of the city of London award से सम्मानित किया गया है। ये अपने को याद रखना है। ये ब्रिटेन के अंदर वकील हैं, इनको कानून और सार्वजनिक क्षेत्र में उत्कृष्ट कार्य करने के लिए यह पुरस्कार है जो प्रदान किया गया है। ये अपने लिए इंपॉर्टेंट रहने वाला है साथियों। आगे बढ़ेंगे साथियों, अगले क्वेश्चन पर बात करेंगे। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि किस राज्य ने दुनिया की पहली ब्लैक टाइगर सफारी है जो शुरू की है? ये भी मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है रहने वाला है। आपसे पूछा है कि किस राज्य के द्वारा दुनिया की पहली ब्लैक टाइगर सफारी शुरू की गई है, तो आंसर रहेगा ओडिशा। आंसर क्या हो जाएगा? ओडिशा के द्वारा साथियों इसकी शुरुआत है जो की गई है, ये अपने को याद रखना है। किसके द्वारा? ओडिशा के अंदर साथियों इसकी शुरुआत है जो की गई है। ओडिशा के मयूरभंज में, मयूरभंज में सिमलीपाल टाइगर रिजर्व में इसकी शुरुआत है जो की गई है। यानी ओडिशा के अंदर साथियों सिमलीपाल जो टाइगर रिजर्व है उसके अंदर साथियों इसकी शुरुआत है जो की गई है। कहां पर? सिमलीपाल के अंदर जो टाइगर रिजर्व है साथियों उसके अंदर इसकी शुरुआत है जो की गई है, ये अपने को याद रखना है। मुख्यमंत्री नवीन पटनायक जी ने इसकी जो शुरुआत है जो की है, ये भी अपने को याद रखना है। यानी किसके द्वारा इसकी शुरुआत की गई है, तो मुख्यमंत्री नवीन पटनायक के द्वारा इसकी शुरुआत है जो की गई है, ये अपने को याद रखना है साथियों। अगले क्वेश्चन पर बात करेंगे। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि किस देश ने बच्चों के लिए विश्व का प्रथम मलेरिया वैक्सीन कार्यक्रम शुरू किया है? इसे इंपॉर्टेंट है लगाना साथियों, आपसे पूछा जा सकता है कि किस देश ने बच्चों के लिए विश्व का प्रथम मलेरिया वैक्सीन कार्यक्रम शुरू किया है, तो आंसर रहेगा कैमरून जो देश है साथियों उसके द्वारा बच्चों के अंदर साथियों जो मलेरिया होता है उसको रोकने के उद्देश्य से एक विशेष अभियान शुरू किया गया है। कहां पर? कैमरून के अंदर शुरुआत की गई है। उद्देश्य आपको ही पता है क्या रहेगा, मलेरिया से बचाना इसका उद्देश्य रहेगा, ये अपने को याद रखना है। अगले क्वेश्चन पर बात करेंगे साथियों। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि किस केंद्र शासित प्रदेश में सौ ई बसों की शुरुआत की गई है? तो आंसर है साथियों जम्मू कश्मीर के अंदर। आपसे पूछा है कि किस केंद्र शासित प्रदेश में 100 ई बसों की शुरुआत है जो की गई है? तो आंसर रहेगा साथियों कहां पर है? जम्मू कश्मीर के अंदर इसकी शुरुआत की गई है। गृह मंत्री साथियों अमित शाह जी के द्वारा वर्चुअल रूप से इसकी शुरुआत की गई है। ये भी अपने को थोड़ा याद रखना है, यानी गृह मंत्री अमित शाह जी के द्वारा साथियों वर्चुअल रूप से इसकी शुरुआत है जो की गई है। अगले क्वेश्चन पर बात करेंगे। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि 2024 में भारत ने कौन सा गणतंत्र दिवस है जो मनाया? तो आंसर रहेगा साथियों पिचहत्तरवां। कौन सा मनाया? तो आंसर रहेगा पिचहत्तरवां गणतंत्र दिवस है जो मनाया है। इस बार की जो थीम है वो साथियों क्या है? विकसित भारत और लोकतंत्र की मार्तका, ये इसकी थीम रहेगी, यानी विकसित भारत और लोकतंत्र की मार्तका है जो इसकी थीम रहने वाली है। अगले क्वेश्चन पर बात करेंगे साथियों। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि भारतीय नौसेना किस राज्य में बहुत कम आवर्ती संचार स्टेशन की स्थापना करेगी? ये भी इंपॉर्टेंट है रहने वाला है कि भारतीय नौसेना किस राज्य में बहुत कम आवर्ती संचार स्टेशन की स्थापना करेगी? तो आंसर हो जाएगा साथियों तेलंगाना के अंदर। क्या हो जाएगा? तेलंगाना के अंदर साथियों भारतीय सेना के द्वारा बहुत कम आवर्ती संचार स्टेशन की स्थापना है जो की जाएगी तेलंगाना के साथियों विकाराबाद जिले के अंदर। कहां पर है? विकाराबाद जो जिला है साथियों तेलंगाना के अंदर है, वहां पर इसकी स्थापना है जो की जाएगी। ये अपने को याद रखना है। अगले क्वेश्चन पर बात करेंगे साथियों। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि भारत ने विश्व का प्रथम ग्रीन अमोनिया की आपूर्ति के लिए किसके साथ समझौता किया है? तो आंसर रहेगा साथियों जापान के साथ। किसके साथ समझौता किया है? तो आंसर हो जाएगा जापान के साथ साथियों भारत ने समझौता किया है। ये अपने को याद रखना है साथियों। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि हाल ही में एक्स उनसठ शांत सुपरसोनिक विमान का अनावरण किसने किया है? तो नासा के द्वारा साथियों इस विमान का अनावरण किया गया है। ये साथियों शांत सुपरसोनिक यानी जासूसी के रूप में इसका उपयोग है जो किया जाएगा। और किसके द्वारा इसका अनावरण किया गया है? तो आंसर रहेगा साथियों नासा के द्वारा साथियों इसका अनावरण किया गया है। नासा व लॉकहीड मार्टिन एक कंपनी है साथियों, लॉकहीड मार्टिन कंपनी है, उसके द्वारा साथियों इसका निर्माण है जो किया गया है। ये अपने को याद रखना है। तो ये हो गए साथियों अपने India Current Affairs के महत्वपूर्ण प्रश्न। अब अपने देखेंगे साथियों India GK के पांच महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो पुराने एग्जाम के अंदर पूछे गए हैं। अगला क्वेश्चन आप उसमें प्रश्न पूछा गया है कि बारडोली में किसान सत्याग्रह किस वर्ष हुआ था? आपसे पूछा है कि बारडोली में जो किसान सत्याग्रह हुआ था साथियों वो किस वर्ष प्रारंभ हुआ था? तो 1928 के अंदर साथियों इसकी शुरुआत हुई थी। ये अपने को याद रखना है साथियों।
अगला क्वेश्चन है कि महात्मा गांधी का भजन वैष्णव जन तो तने कहिए किसने लिखा था? ये मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। आपसे पूछा है कि महात्मा गांधी जी का भजन वैष्णव जन तो तने कहिए किसने लिखा था? तो आंसर है नरसिंह मेहता के द्वारा साथियों ये भजन लिखा गया था। इसे मोस्ट इंपोर्टेंट कर लेना साथियों, आपसे पूछा जा सकता है। किसे सरहंदी सरहदी गांधी के नाम से जाना जाता है? किसे सरहदी गांधी के नाम से जाना जाता है? तो आंसर रहेगा साथियों अब्दुल गफ्फार खान। किसको जाना जाता है? अब्दुल गफ्फार खान को जाना जाता है। आधुनिक समय में ऋषि किसको कहा जाता है? तो एम जी रनाडे को। किसको कहा जाता है? एम जी रनाडे को साथियों कहा जाता है। ये अपने को याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, द सोल ऑफ इंडिया किसके द्वारा लिखी गई? तो आंसर रहेगा विपिन चंद्र पाल के द्वारा। द सोल ऑफ इंडिया किसके द्वारा लिखी गई है? तो आंसर रहेगा साथियों विपिन चंद्र पाल के द्वारा लिखी गई है। ये हो गए साथियों अपने India GK के पांच महत्वपूर्ण क्वेश्चन। अब अपने जो साथियों कल करंट अफेयर्स पढ़ा था उसका भी रिवीजन करते हैं। पहला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि ICC T twenty player of the year 2023 किसे चुना गया है? तो आंसर रहेगा सूर्य कुमार यादव को। हाल ही में कौशल भवन का उद्घाटन किसने किया? तो आंसर है द्रौपदी मुर्मू ने किया। भारत फ्रांस यूएई की किन सेनाओं के बीच डेजर्ट नाइट अभ्यास का आयोजन किया जा रहा है? तो आंसर रहेगा वायुसेना के बीच में। डब्ल्यू एच ओ ने दक्षिणी पूर्व एशिया का क्षेत्रीय निदेशक किसे नियुक्त किया है? साइमा वाजिद को नियुक्त किया है। किस देश की सरकार ने 22 जनवरी को अयोध्या राम दिवस घोषित किया है? तो आंसर रहेगा कनाडा। हाल ही में किसने मुक्केबाजी से संन्यास की घोषणा की है? तो आंसर है साथियों जी मैरी कॉम है। इसके बाद इन्होंने इसका खंडन कर दिया था। वैश्विक स्तर पर चौथा सबसे बड़ा शेयर बाजार कौन सा देश बन गया है? तो आंसर है भारत बन गया है। भारत की किस फिल्म को छियानवे ऑस्कर अवार्ड के लिए सर्वश्रेष्ठ डॉक्यूमेंट्री फीचर फिल्म के लिए नामित किया गया है? To kill a tiger. कानून और न्याय मंत्रालय भारत के संविधान में निहित सिद्धांतों के प्रति सामूहिक प्रतिबद्धता के लिए कौन सा अभियान प्रारंभ किया गया? हमारा संविधान है हमारा सम्मान है। हाल ही में सोरैया उपग्रह किसने लॉन्च किया? तो आंसर रहेगा ईरान के द्वारा लॉन्च किया गया। अयोध्या में बनने वाली मस्जिद का नाम बदलकर क्या रखा गया है? मस्जिद मोहम्मद बिन अब्दुल्ला रखा गया है। तो साथियों इस सेशन के अंदर मैंने आपके साथ India Current Affairs के महत्वपूर्ण क्वेश्चन शेयर किए हैं। इसके अलावा साथियों India GK के जो पांच महत्वपूर्ण क्वेश्चन देखते हैं वो आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट रहते हैं और जो आपने कल करंट अफेयर्स पढ़ा था उसका भी रिवीजन किया है। सेशन आपको पसंद आया है तो इसे लाइक व शेयर जरूर कीजिएगा। Infusion Notes के यूट्यूब चैनल को लाइक व सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने दोस्तों में भी इसे जरूर शेयर कीजिएगा। धन्यवाद साथियों।